Year 1877 famous Spanish painter Goya की डेथ के लगभग 50 साल के बाद जीन लॉरेंट के द्वारा 14 म्यूरल्स की तस्वीरें ली गई। अब जिन्हें म्यूरल्स के बारे में नहीं पता, उन्हें मैं बता दूं कि म्यूरल्स उन पेंटिंग्स को कहा जाता है जिन्हें कोई आर्टिस्ट डायरेक्टली वॉल पर पेंट करते हैं। इन म्यूरल्स को तुरंत Prado's art restorer Salvador Martinez Cubello को भेज दिया गया, जिन्होंने कुछ पेंटिंग्स को रिस्टोर करके इन्हें बेचने की कोशिश करी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, तो उन्होंने इन पेंटिंग्स को म्यूजियम में डोनेट कर दिया। तब से ये पेंटिंग्स पब्लिक व्यू के लिए रखी गई है और इन पेंटिंग्स को आगे चलकर डार्क पेंटिंग्स के नाम से जाना जाने लगा। अब इन पेंटिंग्स में ऐसा क्या था और इसे बनाने के पीछे क्या रीजंस थे? इन चौदह म्यूरल्स में से कौन सी पेंटिंग थी जिसे द स्केरिएस्ट पेंटिंग माना जाने लगा? आज की इस वीडियो में हम और आप मिलकर इन्हीं सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ छोटी बड़ी डिटेल्स को डिस्कस करेंगे। So now with that said, let's roll the intro. तो दोस्तों, Goya की डार्क पेंटिंग्स या ब्लैक पेंटिंग्स उन म्यूरल्स की कलेक्शन है जो Goya ने अपने जीवन के आखिरी सालों में यानी कि 1819 से 1823 के बीच बनाई थी। बहत्तर साल की एज में Goya Madrid के पास एक टू स्टोरी हाउस में मूव हुए, जिसे Quinta del Sordo यानी Deaf Man's Villa के नाम से जाना जाता था, जो कि इस घर के प्रीवियस ओनर के नाम पे पड़ा है और वो deaf थे। कोइंसिडेंशियली Goya भी जब यहाँ मूव इन हुए तब वो ऑलमोस्ट सुन नहीं सकते थे, जो कि एक सीवियर इलनेस के कारण हुआ था। इस घर में Goya ने अपने लाइफ के सबसे अजीब पेंटिंग्स करी and the strange thing is that कि Goya ने इन पेंटिंग्स को पूरे घर की डिफरेंट वॉल्स पर बनाया था। अब इन पेंटिंग्स की करेक्ट संख्या क्या थी इसे लेकर आज भी विवाद है, लेकिन ऐसा माना गया था कि लोअर फ्लोर की वॉल्स पे सात पेंटिंग्स थी और सेकंड फ्लोर की वॉल्स पर भी सात पेंटिंग्स बनाई गई थी, यानी कि कुल मिलाकर चौदह पेंटिंग्स। अब ऑल्दो Goya ने बाकी आर्टिस्ट की तरह अपने प्रीवियस पेंटिंग्स को टाइटल्स और डिस्क्रिप्शंस दी थी, लेकिन ब्लैक पेंटिंग्स के केस में ऐसा नहीं था। ना ही इन पेंटिंग्स में Goya ने कोई डिस्क्रिप्शन दी थी, ना ही कोई टाइटल, एज if Goya ने इन पेंटिंग्स को पब्लिक के लिए बनाया ही नहीं था। इन डार्क पेंटिंग्स को डार्क या ब्लैक पेंटिंग्स इनकी थीम, कलर स्कीम और इनकी नेगेटिव इंप्रेशन की वजह से कहा जाता है। डार्क पेंटिंग्स में ऑलमोस्ट पांच ही कलर्स का यूज हुआ है, which are ochre, gold, brown, grey and black. इनमें बैकग्राउंड को डार्क रखा गया है और सारा फोकस सब्जेक्ट्स के अग्रेसिव या समटाइम्स डिप्रेसिव एक्सप्रेशंस पे डाला गया है, जो कि गोल्डन लाइट्स एंड शैडो से उभर कर सामने आती हैं। इस सीरीज की एक painting titled Saturn devouring his son को अब तक की सबसे स्केरिएस्ट पेंटिंग में से एक कहा गया है। ये पेंटिंग एक ग्रीक टाइटन क्रोनोस की माइथोलॉजी का डिपिक्शन है। दरअसल ग्रीक टाइटन क्रोनोस की इस माइथोलॉजी के हिसाब से सैटर्न, जिसने अपने फादर खेलियस को उनके गद्दी से हटाकर उनकी पोजीशन पे कब्जा जमा लिया था, उसे एक प्रोफेसी सुनाई गई थी जिसके हिसाब से सैटर्न का भी एक बेटा होगा जो ठीक उसकी ही तरह उससे गद्दी छीन लेगा और उसकी जगह राज करेगा। सैटर्न इस बात से इतना ज़्यादा परेशान और डर गया कि उसने डिसाइड किया कि वो अपनी वाइफ रिया से होने वाले हर बच्चे को पैदा होते ही खा जाएगा, और उसने ठीक ऐसा ही किया। जब जब रिया का कोई बच्चा पैदा हुआ उसने उस बच्चे को पैदा होते ही जिंदा निगल लिया, लेकिन जुपिटर के पैदा होने पर रिया ने उसे बड़ी चालाकी से एक आइलैंड पर छुपा दिया और उसकी जगह सैटर्न को एक कपड़े में पत्थर लपेट कर दे दिया। सैटर्न बिना उसे देखे ही खा गया और कई साल बाद जब जुपिटर बड़ा हुआ तब उसने सैटर्न की जगह छीन ली। मज़ेदार बात यह है कि माइथोलॉजी के हिसाब से सैटर्न अपने हर बच्चे को निगल जाता था और वो उसके पेट में ही जिंदा थे, एंड जब जुपिटर ने सैटर्न को मारा तब वो सारे बच्चे उसके पेट से बाहर आ गए। अब इस टॉपिक पे और भी कई पेंटर्स ने पेंटिंग्स बनाई हैं, जिनमें से पीटर पॉल रूबेंस और GOYA ही ऐसे पेंटर्स हैं जिन्होंने सैटर्न के अपने बच्चों को निगल लेने की जगह उन्हें अपने बच्चों को बेरहमी से मारते हुए दिखाया है। पीटर पॉल ने अपने पेंटिंग में सैटर्न को ऐसे डिपिक्ट किया है एज if वो अपने बच्चे की लाइफ को सक कर रहा हो, जो कि काफ़ी क्रीपी है। बट GOYA के केस में ये डिपिक्शन और भी कई गुना ज़्यादा डरावना और डिस्टर्बिंग है। GOYA ने अपनी पेंटिंग में सैटर्न का एक ऐसा रूप दिखाया है जो कि ट्रेडिशनल वे से बहुत अलग है। GOYA का सैटर्न कैनिबलिस्टिक नजर आता है और उसके चेहरे के एक्सप्रेशन से ऐसा प्रतीत होता है मानो वो एकदम अजीब सा है। उसकी दोनों आंखें ऐसे खुली हुई हैं ऐसे वो डायरेक्टली हमें ही देख रहा है। उसके हाथ में जो बॉडी है उसे देखकर ऐसा लगता है कि उसने बचने की काफ़ी कोशिश करी होगी, पर सैटर्न के दोनों हाथ उस बॉडी की रीढ़ की हड्डी में धंसे हुए हैं और सैटर्न उस बॉडी को नोच नोच कर खा रहा है। बहुत ध्यान से देखने पर हमें पता चलता है कि ये बॉडी किसी बच्चे की नहीं है बल्कि एक एडल्ट की है, जो कि इसे और भी ज़्यादा क्रीपी बना देता है। GOYA के इस पर्टिकुलर पेंटिंग से काफ़ी सारे लोगों को नौजिया, हार्ट बीट तेज होना और मेंटली काफ़ी बुरा असर पड़ने जैसे इफेक्ट्स महसूस हुए हैं। और ये फैक्ट कि GOYA ने इस पेंटिंग को अपने घर के डाइनिंग रूम की वॉल पर बनाया था, ये इसे काफ़ी अजीब और डिस्टर्बिंग बनाता है। GOYA की बाकी डार्क पेंटिंग्स भी किसी न किसी थीम, इंसिडेंट या स्टोरी पर ही आधारित है। फॉर एग्जाम्पल, विचेस सबात में GOYA ने स्पेन के कॉमन पीपल में विचेस ट्रायल वगैरह के बिलीफ को लेकर पब्लिक में फैली हुई सुपरस्टिशियस बातों को पोर्ट्रे किया है। यहाँ हम इन विचेस को एक ही गोट के आसपास बैठे हुए देख सकते हैं जो कि एक डार्क फिगर से डिपिक्ट किया गया है, जहां वी ऑल नो कि ही गोट को डेविल का ही एक रूप माना जाता है। एक और चौंका देने वाली बात यह है कि ऑल्दो ऐसा एक्सेप्ट कर लिया गया है कि ब्लैक पेंटिंग्स की टोटल संख्या चौदह ही है, लेकिन इनिशियल डेज में अंटोनियो ब्रुगादास इन्वेंट्री ने यह मेंशन किया था कि GOYA के घर से चौदह नहीं बल्कि पंद्रह पेंटिंग्स कलेक्ट की गई थी, लेकिन उनमें से केवल चौदह ही म्यूजियम पहुंची थी। कई क्रिटिक्स का मानना है कि ये पेंटिंग इस कलेक्शन की सबसे बड़ी पेंटिंग थी एंड यही हेड्स इन ए लैंडस्केप के नाम से जानी जा सकती है। पंद्रहवीं पेंटिंग यानी कि हेड्स इन ए लैंडस्केप में GOYA ने जिन हेड्स को ड्रॉ किया है वो पेंटिंग के कॉर्नर से पीक करते हुए नजर आ रहे हैं। पेंटिंग का फोकस बस खाली से लैंडस्केप पर है, लेकिन ये हेड्स वहां ऐसे अपीयर हो रहे हैं एज इफ वो अचानक ही यहाँ आ गए हो एंड व्यूअर को देख रहे हो। इस पेंटिंग में लोअर लेफ्ट में एक फेस हाफ ही दिखाई दे पा रहा है and that too is kind of creepy and distorted. Two men eating soup के बारे में भी कुछ ऐसा ही कहा जा सकता है, जहां दोनों ही फेसेस कुछ डिस्टॉर्टेड एंड इविल से नजर आ रहे हैं। इस पर्टिकुलर पेंटिंग को लेकर एक फेमस थियरी ये दी जाती है कि Goya ने इस पेंटिंग के द्वारा स्पेन के कैपिटलिस्ट लोगों को डिपिक्ट किया है, जिसका मतलब वो ये दिखाना चाहते थे कि किस तरह कैपिटलिस्ट स्पेन में वॉर के दौरान उसके बाद भी गरीब जनता का शोषण किया जा रहा था by these people. They were greedy and no less than evils. अब Goya हमेशा से इस तरह की पेंटिंग्स नहीं किया करते थे, बल्कि अपने पूरे जीवन काल में Goya ने कई ब्यूटीफुल एंड वाइब्रेंट पेंटिंग्स बनाई थी, लेकिन अपने जीवन के आखिरी कुछ सालों में उन्होंने इस तरह की डार्क पेंटिंग्स क्यों बनाई और वो भी अपने घर की वॉल्स पर, इसे लेकर कई सारी थियरीज बनी हैं, जिनमें डिमोनिक इनकाउंटर से लेकर medical illness and mental trauma तक शामिल है। यहाँ कुछ लोगों का ये मानना है कि Deaf Man's Villa असल में पजेस था और Goya के साथ यहाँ कुछ घोस्टली इनकाउंटर्स हुए थे, जिसकी वजह से Goya ने अपने ज़्यादा समय विला के अंदर ही स्पेंड करना स्टार्ट कर दिया था। Goya ऑल्दो पार्शियली deaf हो चुके थे, लेकिन लेट नाइट उन्हें कुछ आवाज़ें सुनाई दिया करती थी एंड इसके बाद उन्हें कुछ हॉरिफिक नाइटमेयर्स आना स्टार्ट हो गए एंड इन नाइटमेयर्स को ही Goya ने डिप्रेस्ड हालत में अपने घर की वॉल्स पर पेंट कर दिया था। और इस तरह से Goya जैसे एक पेंटर की वाइब्रेंट और कलरफुल पेंटिंग डार्क और ब्लैक पेंटिंग्स ने ले ली। दूसरी तरफ इसके पीछे एक और पॉसिबल रीजन दिया जाता है एंड वो Goya की लाइफ से ही रिलेटेड है। एक्चुअली में Goya ने अपने जीवन के आखिरी दिनों में इस तरह की पेंटिंग अपने पूरे जीवन से प्रभावित होकर बनाई थी। Goya ने स्पेन में वॉर्स देखे थे, वॉर्स में मरने वाले लोग, वॉर्स के बाद लोगों का दर्द देखा था, गरीबी और कैपिटलिस्ट लोगों का पब्लिक पर जुल्म देखा था। Goya ने देखा था कि किस तरह स्पेन के लोगों के बीच इलिटरेसी बढ़ने लग गई थी, यंग लड़के जुर्म की तरफ बढ़ने लगे थे एंड पब्लिक में विचेस एंड घोस्ट जैसी सुपरस्टिशियस बातों का प्रचार होने लगा था। अपने आखिरी दिनों में खराब हेल्थ और अकेले रह जाने के दुख में Goya काफ़ी डिप्रेस्ड हो गए थे एंड वॉर के ट्रॉमा एंड मेमोरीज ने उनके मेंटल हेल्थ पर बुरा प्रभाव डाला था। अब अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, डर और पेन को Goya ने अपने ही घर की वॉल्स पे एक पेंटिंग के रूप में उतार डाला। यही कारण है कि इन पेंटिंग से वो नेगेटिव वाइब्स आती हैं, because they carry his fear and his trauma with them. Goya ने अपनी इन पेंटिंग्स के थ्रू उन सारे थॉट्स और उन सारे फियर्स को अपने पीछे छोड़ दिया जिसे वो जिंदगी भर फेस करते आ रहे थे। एंड इन रियलिटी हर एक पेंटिंग अपने अंदर एक गहरा पर्सनल एंड पॉलिटिकल मीनिंग लिए बैठी है। Each and every painting is a symbol and the image of the society जिसमें Goya ने अपना जीवन बिताया था। अपने हुनर से और कुछ कलर्स के माध्यम से Goya ने एग्जैक्टली उन्हीं इमोशंस को उतार दिया, उसकी एगनी को पोर्ट्रे किया और उसी ब्रूटैलिटी को ड्रॉ किया जो उन्होंने अपनी आंखों के सामने देख रखा था। ये पेंटिंग्स असल मायनों में समाज का आईना है जो कि समाज की डार्क साइड को उजागर करती है and that is why these are called the dark paintings of Goya. तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी डिफरेंट और इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर पसंद आई है वीडियो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल Haunting Tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।